दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे leh Ladakh के लिए एक अच्छे route plan के बारे में। आपको एक दिन में कितने किलोमीटर चलने हैं, कहाँ रुकना है और रास्ते में कौन-कौन सी जगहों को देखना है, इन सारी विषयों पे आज चर्चा करते हैं। दोस्तों, मैं Chintamani Jaipuri आप सबका स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel में। और दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि मैं इस तरह की वीडियोज़ आप लोगों के लिए लेकर आता रहता हूँ। दोस्तों, सबसे पहले हम लोग ये बात करते हैं कि हम लोग दिल्ली से मनाली होकर लेह जाएं या फिर दिल्ली से श्रीनगर जम्मू कारगिल होकर लेह जाएं। दोस्तों, मैं दिल्ली से जम्मू श्रीनगर कारगिल होकर लेह गया था और पहली बार जो लेह जा रहे हैं कम, कम से कम उनको इस रूट को फॉलो करना चाहिए। इसके कुछ फ़ायदे ये हैं, सबसे पहले तो बॉडी को टाइम मिलता है एडजस्ट होने के लिए, क्योंकि जो हमारा मनाली से कीलोंग सरचू वाला जो रूट है उसमें हाइट बड़ी तेज़ी से बढ़ती है, तो बॉडी को समय नहीं मिल पाता है एडजस्ट होने के लिए। जबकि श्रीनगर वाला जो रूट है उसमें हमारी बॉडी को पर्याप्त समय मिलता है एडजस्ट होने के लिए। इसके अलावा श्रीनगर कारगिल वाला जो रास्ता है वो काफ़ी इजी है, तो वो भी हमारे लिए बिगिनर्स के लिए खासकर ज़्यादा अच्छा है। तो दोस्तों, ये जो route plan है इसमें हम लोग जम्मू से श्रीनगर कारगिल के रास्ते होकर लेह पहुंचेंगे। दोस्तों, मैं ये अज्यूम कर रहा हूं कि आप दिल्ली से स्टार्ट करने वाले हैं और अगर आप दिल्ली से कहीं बाहर रहते हैं तो दिल्ली तक आप ट्रेन में आ सकते हैं, अपनी बाइक को ट्रेन में ला सकते हैं या फिर राइड करके भी आ सकते हैं। तो दोस्तों, जो Day 1 होगा हमारा, उस दिन हमको दिल्ली से चलना है और जम्मू पहुंचना है। लगभग 587 किलोमीटर की राइड होगी ये और इसमें लगभग 10-12 घंटे लगेंगे। राइड में आप कितने ब्रेक ले रहे हो इसके ऊपर डिपेंड करता है, कैसी स्पीड में आप राइड कर रहे हो इस पर डिपेंड करता है। तो दोस्तों, Day 1 का जो हमारा राइड होगा वो होगा दिल्ली से जम्मू। आप या तो जम्मू स्टे कर सकते हो या फिर Patnitop में स्टे कर सकते हो। दोस्तों दोस्तों जो हमारा Day 2 होगा उस दिन हमको जम्मू से श्रीनगर पहुंचना है। दो सौ अंठानवे किलोमीटर की राइड है और बहुत ही सीनरी और टर्निंग से कर्व से भरी हुई राइड है ये। और इस रास्ते में आपको जवाहर टनल पड़ेगा, फेमस जवाहर टनल। जैसे ही आप जवाहर टनल क्रॉस करेंगे आपको कश्मीर की वादियाँ नज़र आएंगी दोस्तों। और इस दिन आप श्रीनगर काफ़ी जल्दी पहुंच जाएंगे, शाम को लगभग आप सुबह जल्दी स्टार्ट करते हैं तो 3-4 बजे के आसपास आप श्रीनगर पहुंच जाएंगे। श्रीनगर पहुंचने के बाद आप फ्रेश फ्रेश होइए, रूम लीजिए और डल लेक घूम के आइए। वहां आप शिकारा राइड एंजॉय कर सकते हैं। और श्रीनगर का जो लेक में जो मार्केट है, फ्लोटिंग मार्केट, वो एंजॉय कर सकते हैं। और इसके बाद आपको श्रीनगर में नाइट में रेस्ट करना है दोस्तों। दोस्तों, Day 3 हम लोग को चलना है श्रीनगर से कारगिल। लगभग आपको 209 किलोमीटर पड़ेगा और आप रास्ते में सोनमर्ग पड़ेगा, वहाँ नाश्ता करिए। उसके बाद फिर आगे जोजिला एंजॉय करिए, द्रास पहुँचिए, द्रास में लंच करिए और द्रास में आप दोस्तों वॉर मेमोरियल जाना मत भूलिएगा, वहाँ शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित करिए और उसके बाद फिर आप आगे कारगिल पहुँचिए। और आज आपको नाइट हाल्ट कारगिल में करना है। दोस्तों डे फोर है हमारा, कारगिल से लेह लमायोरू होके जाना है, लगभग 213 किलोमीटर। रास्ते में आपको लमायोरू में एक मोनेस्ट्री पड़ेगी, वो एंजॉय करिए और लूनार लैंडस्केप पड़ेंगे। और इसके साथ रास्ते में आपको गुरुद्वारा पाथर साहिब मिलेगा, वहाँ माथा टेकिए। इसके बाद मैग्नेटिक हिल आप एंजॉय करिए। इस रास्ते में आपको एक बोर्ड पड़ेगा दोस्तों, जहाँ लिखा होगा वेलकम टू लेह, और इस बोर्ड को पढ़ के आपको बहुत खुशी होगी, क्योंकि आप जो ये सपना देख रहे हैं leh ladakh BIKE trip का, जब आप वहाँ पहुँचेंगे दोस्तों, मैं तो बिल्कुल इमोशनल हो गया था दोस्तों। इसके बाद फिर आप लेह पहुँचिए, वहाँ नाइट हॉल्ट कीजिए। दोस्तों डे फाइव लेह में रेस्ट करना है हमको, अपनी बॉडी को समय देना है एडजस्ट होने के लिए, एम एस से बचने के लिए। वहाँ पे हाइट में क्योंकि ऑक्सीजन कम होता है तो हमारी बॉडी को समय देना बहुत ज़रूरी है एडजस्ट होने के लिए। दोस्तों आज आप लेह लोकल घूमिए, लेह मार्केट जा सकते हैं, वहाँ शांति स्तूप देखने जा सकते हैं, गोंगपा है वहाँ वो देखने जा सकते हैं, लेह पैलेस देखने जा सकते हैं और द खार है वो देखिए। और साथ ही साथ दोस्तों वहाँ हॉल ऑफ फेम है, वो देखना ना भूलिए। वहाँ पे दोस्तों जो म्यूज़ियम है, आर्मी का जो म्यूज़ियम है बहुत खूबसूरत है और अंदर में आपको <clears throat> काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा, काफ़ी नॉलेज मिलेगी कि हमारे जो जवान हैं वो कैसे हमारी सुरक्षा करते हैं, जो ग्लेशियर में हैं वो कैसे वहाँ जीते हैं, क्या पहनते हैं, वो सब आप देख पाएंगे, छू पाएंगे। तो दोस्तों हॉल ऑफ फेम ज़रूर जाइए और आज आपको लेह में आराम करना है दोस्तों। दोस्तों डे सिक्स हमारा काफ़ी इंटरेस्टिंग है, हमको लेह से दिस्कित जाना है और रास्ते में आपको मिलेगा खरदुंगला। जी हाँ, दुनिया की सबसे ऊंची सड़क, वहाँ आज आप राइड करेंगे। खरदुंगला में आप अपना चाय एंजॉय करिए और इसके बाद फिर आप नुब्रा वैली इंटर करेंगे। नुब्रा वैली होते हुए आप दिस्कित पहुँचिए और अपना स्टे दिस्कित में रखिए दोस्तों। और दिस्कित में रूम वगैरह लेके फिर आप हुंडर घूमने जाइए, वहाँ पास में ही है। हुंडर में आपको सैंड डून्स मिलेंगे और एक ऊँट मिलता है वहाँ पे, उसकी जो ऊँट होती है क्या कहते हैं, विक्टोरियन कैमल या कुछ कहते हैं, उसकी जो कुबड़ होती है, दो कुबड़ होती है, तो इस तरह की ऊँट सिर्फ वहीं मिलती है दोस्तों। तो वहाँ आप उस ऊँट की सवारी करिए और उसके बाद अपना जो स्टे है वो दिस्कित में रखिए दोस्तों। दोस्तों डे सेवन में हमको दिस्कित से पैंगोंग लेक जाना है। दोस्तों पैंगोंग लेक जाने के लिए हम लेह से जाते हैं और यहाँ से भी हम जा सकते हैं। दिस्कित से पैंगोंग लेक 175 किलोमीटर है और इस रूट में जाने से पहले जो मैं रूट जिस रूट में हम लोग गए थे खालसार, श्योक विलेज, डुरबुक होके। इस रूट से अगर हम जाते हैं तो 175 किलोमीटर पड़ता है और हमारा एक दिन बचता है। या तो हम वापस लेह जा सकते हैं और लेह से पैंगोंग लेक जा सकते हैं, या फिर यहाँ से हम डायरेक्ट पैंगोंग लेक जा सकते हैं। और अगर आप इस रूट में जाना चाहें, श्योक विलेज होके जाना चाहें, तो एक बार इस रूट के बारे में पता कर लीजिएगा। हम लोग इस रूट में गए थे, बहुत कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। फोर व्हीलर्स भी जा जा रही थी वहाँ। जो इनोवा होती है, काफ़ी लो ग्राउंड क्लियरेंस होता है उसका, वो गाड़ी भी बड़े आराम से जा रही थी वहाँ और हम लोग को भी कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, बड़े आराम से हम लोग पैंगोंग लेक पहुँच गए। तो दोस्तों इस रूट में अगर आप जाना चाहेंगे तो आपको एक्स्ट्रा फ्यूल लेना पड़ेगा। दिस्कित में एक पेट्रोल पंप है लेकिन वो रिलायबल नहीं है, वहाँ पेट्रोल मिलेगा नहीं मिलेगा इसकी गारंटी नहीं है। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप लेह से ही एक्स्ट्रा फ्यूल लेके जाएँ इस रूट में अगर आप जाना चाहें तो। तो यहाँ दोस्तों आज आपको जाना है दिस्कित से पैंगोंग लेक। दोस्तों आज आप सुबह जल्दी निकलिए ताकि आप शाम होते तक पैंगोंग लेक पहुँच पाएँ और पैंगोंग लेक की ब्यूटी को एंजॉय कर सकें। और आज आपको पैंगोंग लेक में स्टे करना है दोस्तों। दोस्तों डे एट में हमको पैंगोंग लेक से लेह वापस जाना है, 140 किलोमीटर पड़ेगा वो आपको। और रास्ते में आपको हेमिस और थिकसे मोनेस्ट्री पड़ेगी, वो एंजॉय करिए। Shey Palace पड़ेगा, वो एंजॉय करिए। और रास्ते में आपकी परीक्षा होगी दोस्तों, एक चांगला पास पड़ेगा जो मुझे पर्सनली काफ़ी कठिन पास लगा था। तो सुबह आप जल्दी निकलिए और शाम तक आप लेह पहुंचिए। डे नाइन आपका रेस्ट डे है दोस्तों। इतने दिन से बाइक चलाते चलाते आप काफ़ी थक चुके होंगे, तो डे नाइन को आप लेह में रेस्ट करिए। लोकल जो लेह मार्केट है वो घूमिए, लोकल साइट सीइंग करिए और रात को लेह में ही रेस्ट करिए दोस्तों। दोस्तों डे टेन है हमारा लेह से टी एस ओ मोरीरी। ये लगभग आपको 240 किलोमीटर पड़ेंगे और ये कहते हैं कि पैंगोंग लेक से भी ज़्यादा खूबसूरत जगह है, क्योंकि पैंगोंग लेक में थ्री इडियट्स मूवी की शूटिंग हुई थी तो ये ज़्यादा फेमस है। लेकिन देखने वाले कहते हैं कि क्योंकि पर्सनली हम लोग नहीं जा पाए थे क्योंकि छुट्टियों की कमी हो गई थी, तो हम लोग T S T S O Moriri नहीं जा पाए थे। तो आप एक बार वो विजिट करिए। कहते हैं कि वहाँ पे टूरिस्ट काफ़ी कम जाते हैं, इसीलिए जो नेचुरल ब्यूटी है वहाँ की, प्रिजर्व है, बहुत खूबसूरत है। तो डे टेन होगा दोस्तों आपका लेह से टी एस ओ मोरीरी, 240 किलोमीटर के लगभग। दोस्तों डे इलेवन में हमको टी एस ओ मोरीरी से निकलना है, टी एस ओ कार होके, डेबरिंग होके, मूरे प्लेन्स होके पांग पहुंचना है या सरचू तक पहुंचना है। दोस्तों सुबह जल्दी निकलें और कोशिश करें सरचू तक पहुंचने की। सरचू में जो स्टे ऑप्शंस है काफ़ी अच्छे हैं, पांग से काफ़ी ज़्यादा बेटर आपको स्टे ऑप्शंस मिलेंगे वहाँ पे। दोस्तों डे ट्वेल्व है हमारा, सरचू से मनाली जाना है। रास्ते में आपको बारलाचाला पास पड़ेगा, कीलोंग पड़ेगा और रोहतांग पास पड़ेगा।
ये लगभग 230 किलोमीटर की राइड होगी दोस्तों आज। रास्ते में आप सूरज ताल, दीपक ताल एंजॉय करिए और मनाली में आपको नाइट में रेस्ट करना है दोस्तों। दोस्तों डे थर्टीन हमको मनाली से वापस दिल्ली आना है, पाँच सौ सैंतीस किलोमीटर। मिक्स थॉट्स होंगे आपके माइंड में, आपको दुख भी हो रहा होगा लेह लद्दाख से वापस आते हुए और खुशी भी होगी कि घर वापस जा रहे हैं। और इतने दिनों तक ख़राब रास्तों में चलते चलते जब आपको हाईवे मिलेगा काफ़ी अच्छा आपको फील होगा और दुख भी होगा लद्दाख से वापस आते हुए। तो इस तरह से दोस्तों तेरहवें दिन हम वापस दिल्ली पहुंचेंगे। और इस तरह से देखा जाए तो 12 से 13 दिन में आपका ये पूरा ट्रिप कंप्लीट हो रहा है दोस्तों। और डे 14 और 15 आप बफर में रखिए, अगर कभी कोई प्रॉब्लम होती है, क्योंकि लैंडस्लाइड वगैरह होती रहती है, रोड जाम होते रहते हैं, तो दो दिन आप एक्स्ट्रा रखिए दोस्तों बफर में। तो इस तरह 12 से 15 दिन में आपका पूरा लेह लद्दाख का ट्रिप कंप्लीट हो जाएगा। दोस्तों अगर मैंने कोई पॉइंट मिस कर दिया होगा तो कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो भी लेह लद्दाख का प्लान करें और आप सभी साथ में जा पाएँ। और दोस्तों आपने अभी तक अगर मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं इस तरह की वीडियोज़ आप लोगों के लिए लेकर आता रहता हूँ। दोस्तों आप सभी को happy and safe journey, ride safe, always wear a helmet. जय हिंद, जय भारत।